सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं SEO यानी search engine optimization of fact videos, क्योंकि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन ये एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से हमारे यूट्यूब की वीडियोस पर व्यूज़ आ पाती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं fact वीडियो के SEO के बारे में, कैसे एक fact वीडियो की SEO वर्क करती है, हम कैसे SEO कर सकते हैं और कुछ व्यूज़ बटोर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज के समय में जहां पर शॉर्ट्स नामक चीज़ बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड कर रही है, यहाँ पर कहीं ना कहीं थोड़ा SEO पीछे पड़ जाता है। तो fact वीडियो में क्या SEO वर्क कर पाएगा, कैसे वर्क कर पाएगा, इसके बारे में ज़रा समझेंगे। और अगर वर्क नहीं कर पाएगा तो व्यूज़ कहाँ से आखिर आएंगी, ऑडियंस कहाँ से आखिर आने वाली है, इसके बारे में भी हम आज की इस वीडियो में ज़रा बात करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि यूट्यूब की वीडियो को SEO कैसे किया जाता है या फिर यूट्यूब के वीडियो को SEO करने के पीछे किन किन फैक्टर्स का रोल यहाँ पर है। तो सबसे पहले title, then tag, then description, ये तीन चीज़ तो इंपॉर्टेंट है ही है ही। साथ ही साथ जो आप वीडियो में जो बोलते हो, यानी आपकी वीडियो की जो प्रोसेस है, आपकी जो ऑडियो की जो प्रोसेस है, यानी वीडियो में एडिटिंग के दौरान आप जो दिखाते हो या फिर ऑडियो में जो बोलते हो, वो भी यूट्यूब प्रोसेस करता है। तो ये दो चीज़ें भी हैं। एक और चीज़ है वो है थंबनेल। थंबनेल में आपने क्या लिख रखा है, ये भी SEO का पार्ट है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप अगर कैप्शन वगैरह यूज किए हो या फिर आप सबटाइटल वगैरह लिख रहे हो अपनी यूट्यूब वीडियो की, तो वो भी वहाँ पर डिपेंड करता है या फिर वो भी एक हिस्सा, एक पार्ट हो जाता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे fact वीडियो को लेकर। तो fact वीडियो का SEO करने के लिए यहाँ पर टाइटल उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता, डिस्क्रिप्शन और टैग मैटर करता है, इसके बारे में हम समझेंगे। और दूसरी बात, जो वीडियो प्रोसेसिंग है, जो वीडियो ऑप्टिमाइजेशन है, ये इस पर भी हमें ज़रा ध्यान देना चाहिए। चलिए वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं टाइटल के बारे में। तो देखिए दोस्तों, टाइटल एक ऐसी चीज़ होती है fact वीडियो की जो कि हमें कैंची बनानी चाहिए या फिर इसे हमें इस तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए जिस तरीके से हम थंबनेल को बनाते हैं। मेरी बातों को समझिएगा, थंबनेल हम लोग क्यों बनाते हैं? थंबनेल को इसलिए बनाते हैं ताकि लोग उसे देखकर फटाफट से क्लिक कर लें। ठीक इसी प्रकार से जिस प्रकार से थंबनेल पर हम अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हैं, थंबनेल को थोड़ा कैंची क्लिकी बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार हमें टाइटल को बनाना है। टाइटल को सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO के नज़रिए से बिल्कुल भी नहीं देखना है fact वीडियो की, बल्कि हमें उसे कैंची और क्लिकी बनाने की कोशिश करनी है। अब ये होगा क्या, तो टाइट ये अब होगा कैसे और होगा कब? तभी होगा जब हम टाइटल में कुछ इमोजीज यूज करेंगे, हिंदी इंग्लिश का मिक्सअप यूज करेंगे, और कुछ अजीबो गरीब चीज़ लिखेंगे या फिर कुछ स्ट्रेंज टाइप चीज़ लिखेंगे या फिर कुछ आश्चर्यजनक चीज़ लिख देंगे जिसकी वजह से लोग देखकर उसे पढ़ें और थोड़ा हैरान हों कि या फिर या ये चीज़ जो लिखा गया है वीडियो क्रिएटर की ओर से ये है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा वो सोचने के लिए एक से दो सेकंड तो ज़रूर रुकें। और एक से दो सेकंड जैसे वो रुक जाते हैं, टाइटल को वो पूरा पढ़ेंगे और थंबनेल को भी वो देखेंगे और फिर वीडियो को क्लिक भी कर देंगे। तो टाइटल को हमेशा SEO ऑप्टिमाइज्ड रखने की कोशिश नहीं कीजिए fact वीडियो की, उसको हमेशा रिसर्चेबल भी मत रखिए, उसको हमेशा कैची और क्लिकी रखने की कोशिश कीजिए। आगे बढ़ते हैं डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको सबसे पहले तो टैग्स लिखने हैं। टैग्स को पॉइंट वाइज करके लिखना है, जैसा कि आपको अभी सारी चीज़ें स्क्रीन में देखने को मिल रही होगी। पॉइंट वाइज करके लिखिए और एक समरी दीजिए 10 से 15 लाइन का उस वीडियो के बारे में। उस वीडियो के बारे में 10 से 15 लाइन इंग्लिश में लिखिए। अगर इंग्लिश आपको सही से नहीं आ पा रही है तो आप google ट्रांसलेट का मदद ले सकते हैं, वहाँ पर हिंदी लिख के इंग्लिश में ट्रांसलेट करके कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। और जब भी आप 10 से 15 लाइन ब्रीफ नोट लिखें उस वीडियो के बारे में, उस समय हमेशा ध्यान रखिए कि जो SEO या फिर सर्चेबल जो कीवर्ड्स है वो बार-बार रिपीट हो रही हो। ये भी ध्यान रखना है कि एक ही चीज़ 10-15 बार रिपीट हो रही है ये गलत है, लेकिन सर्चेबल कीवर्ड्स बार-बार रिपीट हो रही हैं। आपका कहने का मतलब जो ब्रीफ नोट आपने लिख रखा है डिस्क्रिप्शन में उसका मतलब वही बता रहा है, लेकिन बातों को जब आप टाइटल्स को जब कीवर्ड्स को घुमाओगे तो आपको पता चलेगा कि वो सर्चेबल कीवर्ड्स कहीं ना कहीं यूज करी जा रही है उस 10 से 15 लाइन के बीच में। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिए। टैग्स को आप पॉइंट के रूप में लिखिए, अपने सोशल मीडिया लिंक्स प्रोवाइड कीजिए डिस्क्रिप्शन में, दैट्स इट. और हैशटैग का यूज कीजिए। और टैग आपको सर्च करके लिखने हैं, कुछ सर्चेबल कहाँ से सर्च करना है, कहाँ से रिसर्च करना है, टैग, टैग जनरेटर, कुछ वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे जाऊंगा, या फिर इस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे जाऊंगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आज की इस वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ें सीख ली SEO से रिलेटेड fact वीडियो की। तो वीडियो कैसी लगी हमें बताइएगा ज़रूर। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और I hope कि आपको पूरा क्लियर पता चल गया होगा आप सारी चीज़ों के बारे में। अब वर्जन टू fact सीरीज का स्टार्ट हो चुका है बहुत ही अमेजिंग वे में। Like, share and subscribe. Thank you so much.